नमस्कार दोस्तों, lucent rajasthan gk के स्पेशल video में आपका welcome है। तो यहाँ डिस्कस किए जाएंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं और सभी क्वेश्चन को यहाँ पर फुल्ली एक्सप्लेन किया जाएगा। मतलब एक प्रश्न से आपके कम से कम तीन से चार प्रश्न तैयार किए जाएंगे और प्रश्न कुछ इस प्रकार से समझाए जाएंगे जिससे आप एग्जाम में कंफ्यूजन ना हो और करेक्ट आंसर आप आसानी से लगा पाओ। तो अभी तक दोस्तों चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए। तो शुरू करते हैं आज का video. तो पहला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पशु है। तो पशु का नाम यहाँ पर पूछा गया है, तो यहाँ पर आप देखोगे चिंकारा। तो चिंकारा तो सभी जानते हैं राजस्थान का क्या है, राज्य पशु है। और कब इसे राज्य पशु बनाया गया था? तो सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में इसे राज्य पशु बनाया गया था। ये चीज़ भी आपको नोट करनी है। इसके अलावा एक राज्य पशु और है, उसका नाम क्या है, ऊँट है। तो ऊँट भी राजस्थान का राज्य पशु है। ये पालतू श्रेणी में राजस्थान का राज्य पशु है। और इसे कब राज्य पशु बनाया गया था? तो सन दो हज़ार चौदह ईस्वी में ऊँट को राज्य पशु बनाया गया था। तो राजस्थान के कुल कितने राज्य पशु है? तो कुल मिलाकर दो राज्य पशु है। इन दोनों के नाम आपको नोट करने हैं और इन्हें कब राज्य पशु घोषित किया था ये चीज़ भी आपको नोट करनी है। प्रश्न है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान स्थापित है, तो ये आपके अविका नगर टोंक में स्थित है। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान और ये आपके भारत सरकार के द्वारा संचालित संस्थान है। अगला प्रश्न है आपका, राज्य में रावतभाटा स्थित परमाणु शक्ति गृह किस देश की सहायता से स्थापित किया गया है? तो ये कनाडा देश की सहायता से रावतभाटा जो कि चित्तौड़गढ़ में स्थित है, यहाँ पर परमाणु शक्ति गृह स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में किसानों को उनके तिलहन उत्पादन का उचित मूल्य दिलाने के लिए कार्य करता है, तो इसके लिए तिलम संघ कार्य करता है ताकि किसानों को उनकी तिलहन उत्पादन का उचित मूल्य प्राप्त हो। अगला प्रश्न है, माधोसागर बांध किस जिले में स्थित है? तो ये दौसा जिले में स्थित है माधोसागर बांध। अगला प्रश्न है, पीले पत्थरों से निर्मित वह किला जिसके निर्माण में कहीं पर भी चूने का प्रयोग नहीं किया गया है, तो ये सोनार का किला है जो कि जैसलमेर जिले में स्थित है। और जब इस पर सूर्य की धूप पड़ती है तो ये सोने के समान चमकता है, इसलिए इसका सोनार किला नाम रखा गया है और ये जैसलमेर में स्थित है। अगला प्रश्न है।
चित्तौड़गढ़ का तीसरा शाखा कब हुआ था? तो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था चित्तौड़गढ़ का तीसरा शाखा। तब अकबर जो शासक था उसने यहाँ पर आक्रमण करवाया था और यहाँ का जो शासक था उदय सिंह वो दुर्ग छोड़कर पहाड़ों में चले गए थे और जयमल और फत्ता के नेतृत्व में यहाँ शाखा हुआ था। अगला प्रश्न है आपका, रेडियो बांधे और सेपल सागर का संबंध किस जिले से है? तो ये दोनों ही दौसा जिले से संबंध है, रेडियो बांध और सेपल सागर का। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से गलत युग्म को पहचानिए। तो बिजोलिया किसान आंदोलन ने, जो कि एक किसान आंदोलन था, इसका नेतृत्व विजय सिंह पथिक ने किया, बिल्कुल सही है। बेगू किसान आंदोलन का नेतृत्व रामनारायण चौधरी ने किया, बिल्कुल सही है। भगत आंदोलन का नेतृत्व गुरु गोविंद गिरी ने किया, बिल्कुल सही है। जबकि मीणा आंदोलन का नेतृत्व मोतीलाल तेजावत ने किया, ये ऑप्शन आपका गलत है, क्योंकि मोतीलाल तेजावत ने तो लसाड़िया आंदोलन का नेतृत्व किया था। अगला प्रश्न है आपका, पशुपालन विभाग से पृथक करे अलग से मत्स्य विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो सन उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में की गई थी मत्स्य विभाग की स्थापना। अगला प्रश्न है, मिहिर भोज किस वंश का शासक था? तो ये गुर्जर प्रतिहार वंश का शासक था मिहिर भोज। अगला प्रश्न है, राजस्थान के उस एकमात्र मंदिर का नाम बताइए जिसका परकोटा एक मुस्लिम शासक या सेनापति द्वारा निर्माण करवाया गया था। तो ये सारणेश्वर के महादेव मंदिर का निर्माण करवाया गया था मुस्लिम सेनापति द्वारा। अगला प्रश्न है, औरंगजेब के समय बाड़मेर के वीर दुर्गादास का निवास स्थल था। तो जूना था निवास स्थल वीर दुर्गादास राठौड़ का, जो कि मारवाड़ के शासक थे। अगला प्रश्न है आपका, कौन सा शहर तलवार निर्माण के लिए प्रसिद्ध है? तो सिरोही क्षेत्र है, जहाँ पर पक्के लोहे की तलवारें बनाई जाती है और ये तलवार निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, लहरिया स्त्रियों द्वारा किस माह में ओढ़ा जाता है? तो ये श्रावण माह में ओढ़ा जाता है लहरिया वस्त्र स्त्रियों द्वारा। अगला प्रश्न है, राजस्थान का हड़प्पा सभ्यता का प्रसिद्ध स्थल कालीबंगा किस जिले में स्थित है? तो ये हनुमानगढ़ जिले में स्थित है कालीबंगा स्थल।
अगला प्रश्न है, सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो ये प्रतापगढ़ जिले में स्थित है सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, राजस्थान की वह नदी जो अपनी शुष्कता के लिए प्रसिद्ध है तथा मीणा जाति के लोग इसे गंगा की तरह पवित्र मानते हैं, तो ये सुगड़ी नदी है जिसे गंगा की तरह पवित्र मानते हैं मीणा जाति के लोग, और ये अपनी शुष्कता के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, कौन सा क्रांतिकारी राजस्थान का निवासी नहीं था? तो विजय सिंह पथिक थे, जिसका मूल नाम है भूप सिंह था। इन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। ये राजस्थान के निवासी नहीं थे। इसके अलावा केसरी सिंह बारहठ, गोपाल सिंह खरवा और अर्जुन लाल सेठी, ये तीनों ही राजस्थान के निवासी थे। अगला प्रश्न है, किसने जैसलमेर में पांच पटवा हवेलियों का निर्माण करवाया था? तो ये गुमानमल पटवा ने करवाया था पांच पटवा हवेलियों का निर्माण। अगला प्रश्न है, मारवाड़ परगनारी विगत का लेखक कौन था? तो ये नैणसी था, जिसने मारवाड़ परगनारी विगत लिखी थी। अगला प्रश्न है, किस स्थान को बांगड़ का जलियांवाला बाग कहा जाता है? तो ये मानगढ़ स्थान को कहते हैं, जहाँ पर आदिवासी भीलों पर अंग्रेजों के द्वारा अंधाधुंध गोलियां चलाई गई थी, जिसमें हजारों की संख्या में भील घायल हुए थे और शहीद हुए थे, इसलिए इसे बांगड़ का जलियांवाला बाग कहते हैं। अगला प्रश्न है आपका, सौभाग्य सागर तालाब किस शहर में स्थित है? तो ये जोधपुर शहर में स्थित है सौभाग्य सागर तालाब। अगला प्रश्न है, चौबी, चोपड़ा, फिरनी, गऊ घाट का संबंध है। तो ये सभी जोहड़ होते हैं जो कि ग्रामीण क्षेत्रों में पाए जाते हैं जल इकट्ठा करने के लिए, तो उनसे संबंधित है गऊ घाट, फिरनी, चोपड़ा और चौबी। अगला प्रश्न है आपका, राजस्थान का कौन सा जिला अधिकतम मात्रा में ईसबगोल पैदा करता है? तो ये जालोर जिला है जो कि अधिकतम मात्रा में ईसबगोल का उत्पादन करता है। अगला प्रश्न है आपका, शिक्षा का अधिकार अधिनियम में राजस्थान में कब लागू किया गया था? तो ये एक अप्रैल सन 2010 में लागू किया गया था शिक्षा का अधिकार अधिनियम। अगला प्रश्न है, राजस्थान में डबोक एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये उदयपुर जिले में स्थित है डबोक एयरपोर्ट।
अगला प्रश्न है, राजस्थान का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो ये उदयपुर शहर को कहा जाता है राजस्थान के कश्मीर के नाम से। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये जोहड़ बीड़ बीकानेर में स्थित है राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र। अगला प्रश्न है आपका, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जिसे हम आफरी कहते हैं कहाँ स्थित है? तो ये जोधपुर में स्थित है आफरी संस्थान। और आपसे पूछा जाए कि काजरी संस्थान कहाँ स्थित है, तो काजरी संस्थान भी जोधपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, 25 मई 1948 को गठित संयुक्त राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया गया था, तो ये गोकुल लाल आसवा को बनाया गया था मुख्यमंत्री संयुक्त राजस्थान का। अगला प्रश्न है, वृहत राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? तो हीरालाल शास्त्री था, जो कि वृहत राजस्थान का प्रधानमंत्री था। अगला प्रश्न है, संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह थी, तो ये प्रतापगढ़ रियासत थी जिसमें विलय हुआ था संयुक्त राजस्थान में। अगला प्रश्न है, मत्स्य संघ का राज प्रमुख कौन था? तो उदयभान सिंह थे, जो कि मत्स्य संघ के राज प्रमुख थे। अगला प्रश्न है आपका, सम गांव जो कि पूर्णतः वनस्पति रहित क्षेत्र है किस जिले में स्थित है? तो ये जैसलमेर जिले में स्थित है सम गांव जो कि पूर्णतः वनस्पति रहित गांव है। अगला प्रश्न है आपका, राजस्थान में पत्रकारिता का पितामह किसे कहा जाता है? तो ये पंडित झाबरमल शर्मा को कहा जाता है पत्रकारिता का पितामह। अगला प्रश्न है, चिड़ावा का गांधी किसे कहते हैं? तो सरदार प्यारे लाल को कहते हैं चिड़ावा का गांधी। अगला प्रश्न है आपका, हरियाणवी किस पशु की नस्ल है? तो ये आपके गाय की नस्ल है हरियाणवी। अगला प्रश्न है, मांस उत्पादन के लिए बकरी की उपयुक्त नस्ल है? तो ये लोही नस्ल की बकरी है जिससे सबसे अधिक मांस उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है, अदरक व हल्दी का सर्वाधिक उत्पादक जिला कौन सा है? तो उदयपुर जिला है, जहाँ पर एक क्षेत्र है झाडोल, यहाँ पर सबसे ज़्यादा हल्दी और अदरक का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है आपका, राजस्थान की नदियों का अधिकांश जल ग्रहण क्षेत्र कौन सा है? तो अरावली पर्वतमाला है, जिससे राजस्थान की अधिकतम नदियों का उद्गम होता है और सबसे ज़्यादा जल राजस्थान को मिलता है।
अगला प्रश्न है, राजस्थान में पंचायती राज का आगाज कब हुआ था? तो ये 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पंचायती राज का उद्घाटन नागौर के बगदरी गांव से शुरू किया गया था। तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ आपको याद करना है, पंडित जवाहरलाल नेहरू याद करना है और नागौर का बगदरी गांव आपको याद करना है। अगला प्रश्न है, रायसेन में सहकारिता के शिक्षण एवं प्रशिक्षण के लिए कब स्थापित किया गया था? तो ये अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में स्थापित किया गया था रायसेन में। अगला प्रश्न है, रोहिणी, वरुणा आदि किसमें किस फसल की है? तो ये सभी सरसों फसल की किस्में हैं, रोहिणी और वरुणा।